दोस्तों, goa भारत का एक ऐसा राज्य है जहाँ पर लोगों को और खासकर लड़कियों को ज़िंदगी को अपनी मर्ज़ी से जीने की पूरी आज़ादी दी जाती है। भारत का सबसे छोटा राज्य goa बहुत ही खूबसूरत और समुद्र किनारों से घिरा हुआ और समुद्री तटों के लिए जाना जाने वाला राज्य है। यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता इतनी अधिक है कि पर्यटक यहाँ आने के लिए मजबूर हो जाते हैं। यहाँ समुद्र के खारे पानी में नहाने का अपना अलग ही मज़ा होता है। अगर आप एक बार goa चले जाते हैं तो आप अपने आप को बार बार goa जाने के लिए नहीं रोक सकेंगे। यहाँ की खूबसूरती बहुत ही निराली है। सबसे रोचक बात यह है कि यहाँ चर्च की संख्या बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये अंग्रेज़ों के टिकने का बेहतरीन ठिकाना माना जाता है और इन्हीं अंग्रेज़ों की वजह से ये भारतीय लोगों के लिए भी एक पसंदीदा पर्यटक स्थान चुना है। और वैसे भी पूरी दुनिया में goa अपने खूबसूरत समुद्र के किनारों के लिए जाना जाता है। तो आज आपको बताते हैं goa के बारे में कुछ ऐसी बातें जो आप शायद नहीं जानते होंगे। दोस्तों, अगर आपको भी goa पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों, goa भारत का सबसे छोटा और चौथा सबसे कम आबादी वाला राज्य है। goa भारत का सबसे धनी और सबसे मॉडर्न राज्य माना जाता है और यहाँ का आदमी प्रति इनकम भारत में सबसे अधिक है। goa का प्रति व्यक्ति इनकम लगभग चार लाख से अधिक है, जो कि भारत के अन्य राज्यों से कई गुना ज़्यादा माना जाता है, क्योंकि goa दुनिया भर के लोगों के लिए एक बहुत ही पसंदीदा टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, इसलिए goa में काफ़ी सारी चीज़ों पर छूट दी गई है और शायद यही कारण है कि goa में आपको भारत में रहते हुए भी एक फॉरेन देश जैसा फील आ सकता है। पूरी दुनिया से भारत में आने वाले टूरिस्टों में लगभग 12 प्रतिशत लोग goa घूमने ज़रूर जाते हैं। सर्दी के दौरान यहाँ पर ज़्यादातर टूरिस्ट यूरोप से आते हैं, जबकि गर्मियों के मौसम में यहाँ के ज़्यादातर टूरिस्ट भारत के हिस्सों से ही आते हैं। goa अपनी नाइट लाइफ के लिए काफ़ी जाना जाता है और नेशनल जियोग्राफिक बुक के मुताबिक इस लिहाज से goa दुनिया में छठे नंबर पर आता है। भारत का एकमात्र तैरता हुआ कसीनो goa की राजधानी पणजी के समुद्र में स्थित है। goa में ईसाई और मुसलमानों की कुल आबादी लगभग 35 प्रतिशत से अधिक है और यहाँ पर आने वाले ईसाई टूरिस्टों की मात्रा भी काफ़ी अधिक है। यही कारण है कि goa में बीजेपी सरकार होते हुए भी गौ मांस या फिर शराब पर बैन नहीं है। एक बात चौंकाने वाली है कि इस छोटे से राज्य में कुल सात हज़ार से अधिक नाइट बार मौजूद हैं और यहाँ पर हर बार को सरकार से लाइसेंस मिला हुआ है। एक समय के दौरान goa में पुर्तगीज कॉलोनी होने की वजह से यहाँ की संस्कृति में पुर्तगीज संस्कृति का काफ़ी प्रभाव देखा जाता है। इसके अलावा भी goa के लोग पुर्तगीज पासपोर्ट और नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकते हैं और पुर्तगीज का नागरिक बिना वीज़ा के दुनिया के एक सौ बहत्तर देश घूम सकता है और यूरोप के किसी भी देश में जाकर बस सकता है। यही कारण है कि हज़ारों की तादाद में goa के लोग पुर्तगीज नागरिकता के लिए अप्लाई कर चुके हैं।
गोवा का सबसे बड़ा शहर वास्को ड गामा है, जिसको कि गोवा का बिज़नेस टाउन भी माना जाता है। गोवा के लगभग इकसठ प्रतिशत लोग कोंकणी भाषा में बात करते हैं, लेकिन यहाँ पर काफ़ी मात्रा में मराठी भी बोली जाती है। नारियल के पेड़ को गोवा की पहचान माना जाता है और इसे काफ़ी मात्रा में यहाँ देखा जा सकता है। गोवा में शिक्षित लोगों की मात्रा लगभग अट्ठासी प्रतिशत है और इस लिहाज से गोवा भारत में चौथे नंबर पर आता है। गोवा में स्थित नबल एविएशन म्यूज़ियम पूरे भारत का एकमात्र नबल म्यूज़ियम है। भारत में पहली बार बाइक टैक्सी की शुरुआत गोवा से ही हुई थी और आज भारत के अन्य शहरों में भी इसे चलाने की कोशिश की जा रही है। भारत का पहला मेडिकल स्कूल और भारत का पहला इंग्लिश मीडियम स्कूल गोवा में ही बनाया गया था। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके बताइए और अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।